Hey guys, welcome to study IQ India के लिए एक बहुत यची न्यूज है, काकरापर Atomic Power Plant का जो तीसरा रियक्टर है, ये criticality अचीव कर चुका है, अब सुनने में लगता है कि critical हो गया है, कुछ खराब बात है नहीं, positive बात है, criticality का मतलब, ये अब electricity produce कर सकता है, यहाँ पर आप देखेंगे, ये एक major event ह है, इसके बारे में tweet किया है, हमारे Prime Minister ने, Vice President of India ने, Home Minister ने, और Prime Minister ने आपर ये का है, congratulations to our nuclear scientists for achieving criticality at काकरापर Atomic Power Plant 3, this indigenously designed, ये जो पूरा reactor है, ये हमने खुद अपने देश में design किया है, और इसकी जो capacity है, ये है 700 MW, तो जो KAPP-3 reactor है, ये एक shining उधारण है, make in India का, ये कह रहे हैं हमारे प्रधानवन्तरी, और आगे कह रहे हैं कि in the future, काफी से achievements हम प्रात कर सकते हैं, और बिल्कुल कर सकते हैं, अगर हम खुद अपने देश में 700 MW की capacity के reactor डवलप कर सकते हैं, तो मतलब के nuclear energy के मामले में, हमने काफी development कर है इनिया में, तो discuss करते हैं इस topic को, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा, a lot to know, a lot to discuss as always, but before we begin, Google Play Store पे जाओ, download कर अप, study IQ, education app, और यहां पे आप पर्चेस कर सकते हैं, हमारा flagship UPSC course, जिसके लिए EMI option भी available है, and don't forget to subscribe to study IQ, and press the bell icon, तो जैसे मैं आपको बदाया के काकरापर atomic power plant का जो तीसा reactor है, criticality achieve कर ली है, पहली बात तो यह जो atomic power plant है कहाँ पर, यह मैं आपको मैं आपने दिखाता हूँ, तो यहां पर आप देखेंगे, यह है हमारा प्यारा वारत, और यहां पर आपको देखेगा, गुजरात, ना गुजरात में, यहां पर है, सदन गुजरात हैं, वो हैं तीन, अभी जो हम news पढ़ रहे हैं, यह news है, तीसरे reactor की, बाकी दो reactor यहां पर पहले ही थे, जो पहला reactor है यहां पर unit 1, यह 1993 में operationalize हो गया था, मगर जो इसके पहले दो reactor हैं, उसकी capacity बहुत कम है, बिजली produce करने की, यह दोनों जो reactor हैं, यह electricity produce करती हैं, दोनों मि काफी कम है एक reactor के हिसाब से, मगर since यह reactor 1990s के हैं, तो इनकी जो capacity है, वो भी काफी कम है, अब जो नया तीसरा यहां पर reactor बना है, इसकी capacity बदाए जा रही है, के 700 MW है, और in the future जो चौथा reactor यहां पर बनेगा, जो अभी construction इसकी चल रही है, जब यह complete हो जाएगा, तो इसकी जो capacity है, यह भी 700 MW होगी, और इसरे को फाइदा यहां पर गुजरात के लोगों के लिए है, सस्ती electricity इनको यहां पर मिल जाएगी, nuclear power सबसे cheapest होता है, और काफी अद तक reliable भी होता है, तो यहां पर आप देखोगे, सदन गुजरात में सुरत की आसपास, electricity कितनी problem है नहीं, औ बहुत ही simple शब्दों में जरे मैं समझाता हूँ, इसका मतलब यह है, कि nuclear reactor criticality तबरीज करता है, nuclear reaction या फिर vision करने को, जिससे generate हम कर सकते हैं, energy मतलब के electricity, तो आज के समय, it is capable to generate electricity, अब इसका जो academic meaning है, वो थोड़ा सा आपको जादा complex दिखेगा, देखो, criticality एक normal operating condition होती है, ए तबरीज की जाती है, जब nuclear fuel, इस case में uranium, यह sustain करता है, एक fission chain reaction आपको बता होगा, कि nuclear technology में दो type के reaction हम use करते हैं, fusion और fission, fusion के power plant आपको नाके ब्राबर मिलेंगे, उसको हम properly अभी perfect करनी पाए हैं, दुनिया बर में fission based nuclear power plant आपको मिलेंगे, तो during criticality, each fission releases a sufficient number of neutrons to sustain an ongoing series of nuclear reaction और फिर हम कहते हैं, कि यह जो reactor है, यह criticality में आ चुका है, now इस development को अगर हम देखें, एक broader perspective से, तो इंडिया के लिए काफी अच्छी news है, पहली बात तो यह है कि इंडिया के जो long term plans हैं, under Paris Climate Agreement, उसमें हमने यह काए कि 2030 तक, जो 40% हमारी electricity है, यह generate होगी from non fossil sources, मतलब कि हम coal, petroleum इस सब का इस्तवाल नहीं करेंगे, 2030 तक 40% अपनी electricity प्रड्यूस करने के लिए, तो वहाँ पे एक बहुत ही अच्छा substitute है, nuclear energy, और इस particular reactor में जो हमने technology यूज करी है, इसका नाम है IPHWR, अब वैसे देखो, PHWR एक काफी पुरानी टेखनीक है, 1940 से चल रही है, और इसका न करते हैं कि जो heavy water है, इसको use करते हैं as a coolant, तो इंडिया ने क्या किया है कि इस technology में कुछ changes किये हैं, अपने हिसाब से modifications add करी है, तो हमने PHWR का बना दिया, IPHWR, अब ये अपने आपने आज के समय एक unique technology है, जिससे एक काफी पराने method से आप ज़ादा electricity produce कर सकते हैं, और जो ये technique है, इसको देखकर बहुत सारे African countries भी interested हैं, वो ये मानते हैं कि since US, France और even Russia, आफरिका में nuclear reactor construct करने के लिए billions charge करेंगे, in the future अगर इंडिया इस technology को properly master कर लेता है, यहाँ पर जो safety features है इनको और improve कर लेता है, तो ये बिलकुल चाहेंगे कि आफरिका में भी इसी technique से pressurized heavy water क ये बना दे, जो 700 MW की electricity प्रड्यूस कर पाए, which is a lot, अब मैं आपको ये बजा दूँ, कि जो कुदान कुलम में रश्या बना रहा है, एक nuclear reactor तामिल नाडू में, उसकी capacity काफी जादा है, वहाँ पे आप अगर देखोगे तो एक unit 1000 MW तक प्रड्यूस कर लेता है electricity, मगर उस के साथ साथ problem भी ये है, कि cost जादा होती है, फिर रश्या के साथ relations बनाने में US का भी issue रहता है, तो इंडिया, एफरिका में एक जो बहुत बड़ी market है, in the future capture कर सकता है, क्योंकि वहाँ पे सबसे बड़ा issue ये है, कि एफरिका का जो long term plan था, कि ये लोग hydro electricity पर focus करेंगे, और नदिया, बहुत सारी lakes सूख चुकी है, तो बहुत सारी African countries के लिए hydro power option है नहीं, तो वो इस वक्त देख रही है इंडिया को, के in the future, इंडिया अगर इस technology को और जादा माशर करता है, तो इंडिया can become an exporter of nuclear technology, अब देखो जो PHWR है, इसके बारे में कुछ जान लो, इसके ति यूज करते हैं as a coolant, या फिर moderator, नई तो अफकोर्स जो reactor है, ये बहुत ही जादा hot हो जाएगा, और it can cause problems, और हम यहाँ पे fuel के रूप में यूज करते हैं natural uranium, अफकोर्स enriched इंडिया में ही होता है, और ये इंडिया के पास एक और काफी बड़ी उपलब्दी है, कि हम लोग uranium खुद अपने देश में enrich कर लेते हैं, क्योंकि uranium आप अगर mine करके निकालो, तो आपको बहुत ही raw form में मिलेगा, तो जो ये टेखनीक है heavy water को use करने की, ये produce करी थी Canada ने in 1940s, और initially इसको नाम दिया गया था CANDU, 1956 में Canada ने 40 MW का एक CANDU reactor इंडिया को export किया था, और US ने provide किया काफी आज के समय मासर कर रखा है, और इसका एक Indian variant तियार कर लिया है, जिससे हम खुद indigenously अपने देश में 700 MW की बिजली प्रड्यूस करने वाला एक reactor प्रड्यूस कर सकते हैं, यहां पे आप देखोगे भारा सरकार की tweet है, कि जो इसके components हैं और equipment है, हर एक छोटे से छोट equipment, सब कुछ इंडिया में manufacture किया गया है, यह reactor बनाने में हमने किसी भी foreign country की कोई भी मदद नहीं ली, so it is a huge achievement and it is a good sign for India, so अभी के लिए यह है and इस वीडियो का, thanks for listening and as always, God bless you all.